नाउ जैसे आप सबको बताया कि हाल ही में pakistan के balochistan province में एक आतंकवादी हमला हुआ, एक कार में bombing हुई है और ये जो कार bombing है ये बहुत ज़्यादा करीब थी उस एरिया के जहाँ पर chinese ambassador रुके थे। एटलीस्ट इनिशियली ये रिपोर्ट सामने आई थी। और यहाँ पे आप देखेंगे pakistan के पीएम कंडेम कर रहे हैं, निंदा कर रहे हैं इस अटैक की। I am deeply saddened by the loss of innocent lives in the condemnable and cowardly terrorist attack in quetta. Quetta देखो राजधानी है balochistan की जहां पर ये टेरर अटैक हुआ है। आगे कहते हैं हम झुकेंगे नहीं, हम लड़ेंगे टेररिज्म से। तो pakistan ने यहाँ पर इस अटैक की निंदा करी। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे china का जो ग्लोबल टाइम्स है ये यहाँ पर कह रहा है कि china कंडेम करता है ये terror blast at Pakistan hotel hosting the Chinese envoy. आगे कहते हैं कि West hype won't hold back BRI project. China almost यहाँ पर ऑटोमेटिकली कह रहा है कि ये जो अटैक है ये मोस्ट प्रॉब्ली जो वेस्टर्न कंट्रीज है, वेस्टर्न कंट्रीज यहाँ पे प्राइमरली आप कह सकते हैं US, France, Europe. Even though interesting बात यहाँ पर यह है कि फ्रांस ने भी यहाँ पर यह कहा है कि हम निंदा करते हैं इस अटैक की। china यहाँ पर यह कह रहा है कि वेस्टर्न कंट्रीज हमको रोक नहीं पाएगी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को कंप्लीट करने से, हम लोग बीआरआई प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे और ऐसे ब्लास्ट हमको नहीं रोकेंगे। अब पहली बात यहाँ पे आप सोचेंगे क्या ये टेरर अटैक सीधा china की तरफ था? देखो पहली बात तो pakistan खुद अभी के लिए 100% कंफर्म है नहीं कि क्या ये अटैक china की तरफ था या फिर ये अटैक एक जनरल अटैक था towards the Pakistani people. Pakistan अभी भी इन्वेस्टिगेशन कर रहा है whether the attack targeted Chinese ambassador to Pakistan और नॉट. मगर china अपनी तरफ से ऑलमोस्ट कन्विंस्ड है। ये लोग मानते हैं कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को यहाँ पे टारगेट किया जा रहा है। Now first of all यहाँ पे आप देख पाओगे जो भी कलर्ड कंट्री है, ब्लू और रेड, ये सब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का पार्ट है। नाउ काफ़ी बार लोग मुझसे पूछते हैं कि बीआरआई है क्या, I mean what exactly is BRI. देखो बीआरआई इनिशिएटिव ने china ने यहाँ पर यह कहा कि हम कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, हम यहाँ पर जोड़ेंगे इस पूरे रीजन को ताकि आपस में लोग ट्रेड कर पाए। अब यहाँ पे आप कहोगे वाह ये तो बहुत ज़्यादा एक नोबल आइडिया है, china तो यहाँ पर फ्री में ये सब करेगा, हम तो china को क्या समझते रहे, china तो यहाँ पे देवता कंट्री निकला। तो देखिए यहाँ पर, अ, मेन क्रक्स ये आता है कि जो भी कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स है ये बनाएगा कौन? Chinese company. कैसे बनाएंगे? चाइनीज़ लोन से बनाएंगे। तो ये देखो china की डेट ट्रैप डिप्लोमेसी का एक पार्ट है और कई देश china के डेट ट्रैप में फंस चुके हैं because of the belt and road initiative. और बीआरआई में बहुत सारे इनके कॉरिडोर हैं। फॉर एग्जांपल एक यहाँ पे यूरोप का कॉरिडोर है, फिर एक आसियान में कॉरिडोर है, फिर ऑफ कोर्स एक कॉरिडोर है जो गुजरता है pakistan से, ये है CPEC, China Pakistan economic corridor. ये माना जाता है कि बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी है बीआरआई की। ये कल को टूट गया तो बीआरआई को होगा काफ़ी लॉस। तो china भी के लिए यहाँ पर यही मान रहा है कि quetta में जिस होटल में chinese ambassador रुके थे उसी के पास में गाड़ी खड़ी होती है, गाड़ी में होता है पचास के जी आर डी एक्स और वहाँ पे ब्लास्ट हो जाता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आतंकवादी कोशिश कर रहे थे कि china को ये डरा दें और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यहाँ पर रुक जाए। हालांकि एक बात यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब ब्लास्ट हुआ था उस वक्त chinese ambassador होटल में नहीं थे, chinese ambassador होटल में रुके थे, मगर जब ब्लास्ट हुआ तब उनका कोई प्रोग्राम था, वो बाहर थे। तो इसलिए एक्चुअली pakistan भी हंड्रेड परसेंट श्योर है नहीं कि यहाँ पर china को टारगेट किया गया है या फिर नहीं। मगर हमको यहाँ पर यह पता है कि ये ब्लास्ट करवाया किसने है। पाकिस्तानी taliban ने क्लेम किया है ये टेरर अटैक। इन्होंने ये कहा है कि बिल्कुल हमने किया है ये अटैक, मगर जो रीज़न है ये प्रॉपरली अभी बताया नहीं है ना। पहली बात तो यहाँ पे आप कहेंगे वेट, पाकिस्तानी taliban, एक अफगानिस्तानी taliban, एक पाकिस्तानी taliban है, तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल, दो टाइप के taliban हैं। जो पाकिस्तानी taliban है इसका एक और नाम भी है टी टी पी, तहरीक taliban. और तहरीक taliban ज़रा पुराना है नहीं, बहुत सारे ग्रुप्स ने मिलकर इसको बनाया था दो हज़ार सात में। नाउ जो अफगान taliban है ये तहरीक taliban से काफ़ी ज़रा पुराना है, मगर तहरीक taliban और अफगान taliban में काफ़ी सिमिलरिटीज़ हैं, जैसे कि दोनों चाहते हैं कि अफगानिस्तान और pakistan में ये ले आए शरिया कानून, और दोनों के बहुत ज़्यादा क्लोज कॉन्टैक्ट्स हैं विद द हक्कानी नेटवर्क। मगर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है बिटवीन पाकिस्तानी taliban और अफगानिस्तानी taliban. वो फ़र्क ये है कि अफगानिस्तानी taliban काफ़ी हद तक फ्रेंडली है टुवर्ड्स द पाकिस्तानी आर्मी। जो पाकिस्तानी taliban है ये है बहुत ज़्यादा एंटी पाकिस्तानी आर्मी। ये ओपनली कह चुके हैं कि pakistan की आर्मी अन इस्लामिक है और ये लोग मानते हैं कि तहरीक taliban को राज करना चाहिए ऑन pakistan, जो पाकिस्तानी आर्मी है इनको यहाँ पे हट जाना चाहिए। तो ये एक बेसिक फंडामेंटल डिफरेंस है बिटवीन अफगान taliban और पाकिस्तानी taliban. pakistan ने काफ़ी बार ऑपरेशंस भी किए हैं तहरीक taliban के अगेंस्ट, इनको काफ़ी डैमेज भी किया है। और आज के समय आप कह सकते हैं कि तहरीक taliban pakistan में काफ़ी कमज़ोर हैं, ज़्यादातर ये pakistan को हर्ट करते हैं थ्रू टेरर अटैक्स। तो इसलिए देखिए यहाँ पर दो कंक्लूजन निकल के आ रहे हैं। एक तो ये है कि बिल्कुल तहरीक taliban pakistan के अगेंस्ट है और साथ ही साथ अब ये सीपैक के भी अगेंस्ट हो गए हैं। ये लोग ये मानते हैं कि सीपैक से balochistan में ज़्यादा तरक्की आएगी नहीं, तो इसलिए यहाँ पे इन्होंने ये अटैक किया है और मैसेज सेंड किया है pakistan और china दोनों को। दूसरी पॉसिबिलिटी यहाँ पर यह भी है कि जो उइगुर मुस्लिम्स के साथ हुआ है हाल ही में china में, उसको देखते हुए इन्होंने यहाँ पर यह अटैक किया है china को एक मैसेज सेंड करते हुए। अब यहाँ पे आप कहेंगे वेट, उइगुर मुस्लिम्स के साथ जो हो रहा है उसका बदला लेगा टीपीपी। तो मैं आपको ये बता दूं कि देखो pakistan में एक बहुत ही लंबी और बहुत ही ख़राब हिस्ट्री है जहाँ पे जो राजदूत हैं, जो डिप्लोमेट्स हैं बाहर के कंट्री के, उन पे अटैक हो चुका है बिल्कुल अजीब रीजंस को लेकर। फॉर एग्जाम्पल एक बहुत ही इनफेमस इंसिडेंट है नाइनटीन सेवेंटी नाइन का, इसको कभी सर्च करना, हाँ, इसके बारे में पढ़ना अलग से।
नवंबर 21 1979 को क्या हुआ कि जो pakistan की काउंसलेट थी इन islamabad, pakistan की कैपिटल में जो यूएसए की एम्बेसी थी, वहाँ पे कई लोग अंदर चले गए प्रोटेस्ट करते हुए और उस एम्बेसी के अंदर कई जो अमेरिकन्स थे, कई जो पाकिस्तानी वर्कर्स थे, उनको मार डाला। कैसे भी करके यहाँ पर जो यूएस डिप्लोमेट थे वो कई कोने में छुप के बच गए, नहीं तो ये भी यहाँ पर मारे जाते। रीज़न क्या था? रीज़न यहाँ पर यह था कि एक रूमर फैल गया, एक अफवाह यहाँ पर फैल गई कि यूएसए ने bombing कर दी है सऊदी अरेबिया में मक्का की। तो जैसे ही ये रूमर फैला, pakistan के लोग एक बार को यूएस, जो उस वक्त इनका एक एलाई था, एक फ्रेंडली कंट्री था, उसको ही अटैक करने के लिए चले गए इन द यूएस एम्बेसी। तो देखो, pakistan एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड कंट्री है, कोई बड़ी बात नहीं है यहाँ पर कि pakistan के लोग ही china को यहाँ पे टारगेट कर रहे हो, it is very much normal. और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये आर्टिकल है 1979 का, mob destroys US embassy in Pakistan. तो ये तो हुआ 1979 में। उसके बाद हम मोस्ट रिसेंटली देखें तो 2006 में एक सुसाइड अटैक हुआ था जिसने यूएस के डिप्लोमेट को मार डाला इन pakistan. उसके पहले आप अगर जाओ तो 2002 में एक सुसाइड बॉम्बर ने एक व्हीकल डेटोनेट कर दिया था near the US consulate in Karachi. तो देखो, इस टाइप के अटैक बहुत बार हो चुके हैं, यूएस डिप्लोमेट्स को यहाँ पे काफ़ी बार टारगेट किया जा चुका है। इवन ऐसे टाइम में जब यूएस इंडिया ज़्यादा क्लोज थी नहीं, यूएस फिर भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर था pakistan का। तो कहीं ना कहीं देखिए बिल्कुल china यहाँ पे सोचेगा कि इन पे अटैक स्टार्ट क्यों हो गए हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि अगर pakistan के आतंकवादी ग्रुप्स ने ये ठान लिया कि china को ये हर्ट करेंगे तो इस टाइप के अटैक्स रेगुलरली होंगे सीपैक के प्रोजेक्ट्स के एरिया में, china एम्बेसी के आसपास, और इनकी फ्रीक्वेंसी लगातार बढ़ती रहेगी जब तक pakistan जो फंडामेंटल प्रॉब्लम है अपनी कंट्री की ये सॉल्व नहीं करता। फंडामेंटल प्रॉब्लम क्या है? सीपैक बिल्कुल balochistan के लोगों को कोई भी डेवलपमेंट ऑफर नहीं करता। दूसरी बात यह है कि pakistan बिल्कुल चुप है उइगुर मुस्लिम्स के इशू को लेकर। मेरे हिसाब से जब तक जो ये दो इशू है pakistan रिजॉल्व नहीं करता, इस टाइप के जो अटैक्स हैं इन द फ्यूचर ये लगातार होते रहेंगे। और फाइनली यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे एसएससी, बैंक, रेलवेज, यूपीएससी, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर Unacademy की ऐप पर क्लिक करो यहाँ पे एग्जाम पे, और जो ये ओरिजिनल प्राइस है ये पे मत कर देना, यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और ये होगा आपका price after the discount. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.